अस्सलाम वालेकुम, this is me Nauman Chaudhry from Canada. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्पाउजल स्पॉन्सरशिप के हवाले से और उसमें भी हम स्पेसिफाई करने वाले हैं निकाह ओनली केसेस। मुझे कुछ कमेंट्स मौसूल हुए तो मैंने कहा चलें इस हवाले से थोड़ी अपडेट दे देते हैं। 2023 के अंदर कनाडा की जो इमिग्रेशन है पाकिस्तान से या किसी भी इस्लामिक कंट्री से निकाह ओनली केसेस में वो क्या कुछ हो सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं यहाँ पर एक छोटी सी चीज़ हाईलाइट करना चाहूँगा। कनाडा एक ऐसा मुल्क है जो कि प्रॉक्सी मैरिज को बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करता। यानी कि हम कहते हैं ना कि पहले होता था पाकिस्तान में लोग क्या करते थे, यहाँ पर बैठकर फोन पर निकाह कर लेते थे, इस मैरिज को बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करता। फिर बात आ जाती है फिजिकल निकाह की, यानी कि बंदा यहाँ से जाकर पाकिस्तान में निकाह करता है और फिर वो अपने स्पाउस को यहाँ पर इन्वाइट करता है। तो इस केस में भी जो है वो काफी मुश्किलात का आपको सामना करना पड़ सकता है टू बी ऑनेस्ट। और 2023 के अंदर भी जो अपडेट्स आ रही हैं, जो मैंने यहाँ पर डिफरेंट रिसर्च की है और यहाँ पर जो डिफरेंट ग्रुप्स में और मेरी कुछ लोगों से बात भी है इस हवाले से, उनको काफी जो है मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। क्योंकि देखिए जब आप एक निकाह केस लगाते हैं, आईआरसीसी के सामने रखते हैं ना, तो उसमें बहुत सारे रेड फ्लैग्स उनको नजर आते हैं। क्योंकि यहाँ पर आईआरसीसी का जो इमिग्रेशन सिस्टम है, इनके नजदीक पाकिस्तान में शादी तभी बेहतरीन तसव्वुर की जाती है जब शादी में मुकम्मल तरह की रसूमात की जाए, यानी कि मेहंदी भी की जाए, आप जो है वो बारात लेकर जाए, दुल्हन के सर पर वो रुखसती वगैरह की पिक्चर्स हों, यानी कि वो कुरान पाक रखा हो और वो जो है वो रुखसती की पिक्चर्स आप सबमिट करवाएं, फिर आप जो है वेडिंग रिसेप्शन करें, वलीमा बहुत बड़ा करें, गेस्ट की पिक्चर दिखाएं, इवन के जो मैरिज की रिसीट्स हैं, जो आपने शॉपिंग की है, बहुत ज्यादा ज्वेलरी खरीदी है, कुछ भी सामान लिया उसकी रिसीट लगाएं, ये प्रूफ्स हैं, ठीक है। तो ये इनको दिखाने पड़ते हैं, इनके सामने रखने पड़ते हैं, तभी ये उससे सेटिस्फाइड होते हैं। बाकी के पैरामीटर्स के हवाले से भी हम बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर मैं स्पेसिफाई करना चाहूंगा निकाह ओनली केसेस को। ऐसा नहीं है कि आईआरसीसी ने निकाह ओनली केसेस को हमेशा जो है रिजेक्ट किया, अप्रूव भी हुए हैं, लेकिन जो अप्रूवल रेट है वो अनफॉर्चुनेटली बहुत ही कम है। अब यहाँ पर एक और चीज को हाईलाइट करना चाहूंगा कि बहुत सारे लोग ना आजकल ये कर रहे हैं, आप कनाडा के पीआर हैं, वो जाते हैं पीछे निकाह करते हैं और फिर वहीं पर बैठ कर ना फाइल लगाने की कोशिश करते हैं। बीइंग अ पीआर आप अपने स्पाउस की पीआर की फाइल कभी भी नहीं लगा सकते अगर आप कनाडा से बाहर हैं। तो बेहतर यही होता है कि आप कनाडा के अंदर आए, वहां पर निकाह करें, शादी करें, जो भी करना आप करके वहां से आए, यहाँ पर आकर अपनी फाइल लगाएं, क्योंकि as per law as per rules आपका कनाडा के अंदर होना जरूरी है अगर आप पीआर हैं। अगर आप सिटीजन हैं तो फिर आप बाहर से लगा सकते हैं, ठीक है, लेकिन वहां पर भी आपको एक्सप्लेन करना होता है कि भाई मैंने कनाडा के अंदर ही रहना है। तो दोस्तों अगर आपका भी यही इरादा है कि मैं पाकिस्तान जाऊंगा, निकाह करूंगा और यहाँ पर अपना स्पाउस को आके स्पॉन्सर कर दूंगा, चलें ठीक है। अगर आपकी कोई मजबूरी नहीं है, यानी कि अगर आप आसानी के साथ शादी कर सकते हैं, वहां पर जाकर सारे फंक्शंस कर सकते हैं, रुखसती कर सकते हैं, तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि भाई जाकर शादी करो और फिर अपने स्पाउस को यहाँ पर इन्वाइट करो। क्योंकि देखें जब आप वहां पर जाएंगे सिंपल निकाह करेंगे, जब यहाँ पर आएंगे फाइल आपकी लग जाएगी, ठीक है, आपका मेडिकल भी हो जाएगा, आपके स्पाउस के बायोमेट्रिक्स भी हो जाएंगे। लेकिन उसके बाद क्या होगा, जब आपका ना वो रिलेशनशिप का स्टेटस देखा जाएगा, यानी कि उसको देखा जाएगा, जाना जाएगा, परखा जाएगा कि ये जेन्युइन है कि नहीं, वहां पर बहुत सारे रेड फ्लैग्स होंगे। इमिग्रेशन ऑफिसर सोचेगा शादी सिंपल क्यों की है, क्योंकि उनके नजदीक उनकी फाइल्स में पाकिस्तान में शादी का तसव्वुर ही है धूम धड़क्का, यानी कि बहुत बड़ी शादी होगी, वो रुखसती होगी, वो टिपिकल चीजें होंगी, तो वो समझते हैं कि ये शादी बेहतरीन है। अदरवाइज निकाह ओनली केसेस उनकी नजर में होते हैं कि ये इमिग्रेशन के लिए किया जा रहा है, ये कोई इसमें सच्चाई नहीं है। तो वो जो है इसको परखेगा पहले, फिर वो आपका जो है ना उसमें आपको बहुत ज़्यादा प्रूफ्स प्रोवाइड करना पड़ेंगे। दो चीजें होती हैं, अगर वो देखेगा रेड फ्लैग आ गया, सबसे पहले वो आपको क्या करेगा जी, एक्सप्लेनेशन लेटर एक लिखेगा, ठीक है, उसको कहते हैं प्रोसीजरल फेयरनेस लेटर। वो आपको देगा और आपको कहेगा जी कि देखें मेरे नजदीक आपकी शादी जेन्युइन नहीं है क्योंकि आपने बहुत सिंपल की है, इसमें गेस्ट बहुत कम थे, इसमें बंदे बहुत कम थे, ये था वो था, तो आप जो है ना मुझे मजीद प्रूफ प्रोवाइड करें। अगर आपको ये चीज आ जाती है, ठीक है, आपने निकाह ओनली केस लगाया हुआ है, तो ये आपके पास मौका होता है कि आपने सर तोड़ कोशिश करनी है और आपने क्या करना है, उसको as much as you can proof वो प्रोवाइड करना है, जिसमें आपकी रोजमर्रा की चैट, व्हाट्सएप की call log, video call logs, WhatsApp की चैट, ठीक है, एक दूसरे को जो गिफ्ट भेजे हुए हैं वो भी। अब क्या होता है, स्पाउस यहाँ पर होता है, मोस्ट ऑफ द केसेस में यहाँ पर अगर फीमेल भी है ना निकाह केस में, तो वो अपने हस्बैंड को भेज रही होती है। पाकिस्तान में जो बंदा बैठा हुआ है वो कुछ भी नहीं भेज रहा होता। तो देखिए आपका स्पाउस यहाँ से आपको भेज रहा है, चलिए अच्छी बात है, लेकिन वहां से भी तो आप कुछ भेजें, ठीक है। तो अगर आपकी यहाँ पर स्पेशली अगर फीमेल स्पाउस है यहाँ पर, तो फिर आपको ये करना चाहिए कि भाई उनको भी पाकिस्तान से गिफ्ट्स भेजें, उनकी रसीद दिखाएं, ताकि उनको लगे यार कि ये दोनों तरफ से ताली बज रही है। फिर आपको बहुत ज्यादा प्रूफ्स प्रोवाइड करना पड़ते हैं। फिर उसके अलावा जो भी इमिग्रेशन ऑफिसर उस प्रोसीजरल फेयरनेस लेटर में पीएफएल में आपसे डिमांड करता है, आपको वो प्रोवाइड करना पड़ता है। मैंने इस हवाले से भी पहले एक वीडियो बनाई है, उसको देखिएगा, आपको पता चल जाएगा। फिर समटाइम्स क्या होता है, वो आपको पीएफएल नहीं भेजते बल्कि आपको ना इंटरव्यू कॉल कर देते हैं। और मेरे एक दोस्त का ना अभी रिसेंटली वीजा रिजेक्ट, उसका निकाह ओनली केस था, वो पाकिस्तान में था, उसका स्पाउस यहाँ पर था, उन्होंने फाइल लगाई, उनको पीएफएल नहीं आया, बल्कि डायरेक्टली उन्होंने क्या किया, उसको इंटरव्यू के लिए बुला लिया और इंटरव्यू में उन्होंने उसके रिलेशनशिप के हवाले से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे। अब क्या किया, उन्होंने पूछा कि भाई तुमने निकाह क्यों किया, सिंपल निकाह किया, बजाय इसके कि वो उसको जो है किसी और तरीके से जस्टिफाई करता, कह दो यार फैमिली प्रॉब्लम थी, कह दो यार कोई बीमार था, कह दो यार कोई फाइनेंशियल इश्यूज थे या कुछ भी था। उसने क्या किया, उसने इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से उसको जस्टिफाई करना शुरू कर दिया। अब देखिए गोरा है, उसको तो नहीं समझ आएगी, ठीक है, तो उसने कहा जी कि ये हमारे इस्लाम में है कि सादगी से निकाह कर लो ये वो। तो खैर वहां पर उन्होंने उसकी बातें तो सुन ली, लेकिन उसको एक वीक के बाद ही अनफॉर्चुनेटली जो है वो रिजेक्शन लेटर आ गया। इस चीज से बचने के लिए बेहतर तो ये है कि अगर आप कर सकते हैं, मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा, क्योंकि अब तक के जो स्टैट्स कहते हैं इस हवाले से वो कोई पॉजिटिव नहीं है कि आप जाकर वहां पर शादी करें फिर अपनी फाइल लगाएं। लेकिन अगर आपकी मजबूरी है तो फिर कुछ ऐसा करें, ज्यादा से ज्यादा प्रूफ आप इकट्ठे करें। यानी कि जब आप यहाँ से जाते हैं, निकाह करने जाते हैं, आप अपने स्पाउस के साथ जो गपशप लगाते हैं, बातें करते हैं, उसका रिकॉर्ड रखें, व्हाट्सएप की चैट रखें, ईमेल्स एक दूसरे को सेंड करें वो रखें, ठीक है। उसके साथ साथ जितने प्रूफ कम्युनिकेशन के आप कर सकते हैं वो करें, गिफ्ट्स एक्सचेंज करें, ठीक है। और इसके साथ साथ वहां पर जाते हैं, ठीक है, निकाह हो गया, फिर कहीं घूमने फिरने जाएं, वहां की पिक्चर्स लें। और उसके बाद अपनी फैमिली को जब आप निकाह में इन्वाइट करते हैं तो कोशिश करें ज्यादा बंदों को करें, ठीक है, और उनका भी दिखाएं ये ये बंदा है, ये ये बंदा है। फिर सपोर्ट लेटर लिखवाएं, फिर सपोर्ट लेटर्स लिखवाएं अपनी फैमिली से, अपने दोस्तों से कि भाई इनका रिलेशनशिप जेन्युइन है, ठीक है, इनका रिलेशनशिप परफेक्ट है, ये बहुत हैप्पी कपल है, ये चीजें लिखवाएं, तभी आपकी फाइल जो है एक अच्छी फाइल बनेगी और जाकर अप्रूव होगी। Otherwise most of the cases में अगर आप निकाह ओनली फाइल लगाते हैं तो फिर ये तैयार रहें कि आपको पीएफएल भी मिल सकता है या इंटरव्यू भी कॉल भी हो सकती है, या आपका जो वेट टाइम है वो ज्यादा हो सकता है। मैं इस चीज को मानता हूँ कि हर फाइल यूनिक होती है, लेकिन जब आप निकाह केसेस लगाते हैं इस चीज के लिए भी जहनी तौर पर तैयार रहें जो मैंने आपके सामने अपने तहफ़्फ़ुज़ात रखे, जो मैंने आपके सामने चीजें रखी। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरा YouTube चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। नई वीडियो में मिलते हैं, अपना ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए मेरा आपका हम सबका अल्लाह निगहबान।